तू ला दे मुझे हरी हरी चूड़ियाँ, गोरी है कलाइयाँ, तू ला दे मुझे हरी हरी चूड़ियाँ, अपना बना ले मुझे साजना।
हेलो ब्यूटीफुल पीपल, कैसे हैं आप सब। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, ये मेरी छोटी बेटी है साथ में, जो कि वीडियो में आना चाह रही है बार बार। मैं beginners के लिए बिल्कुल सिंपल इजी मेकअप लुक लेकर आई हूँ, जिसके बहुत इजी स्टेप हैं। स्टार्ट करते हैं सीरम से। तो सीरम यूज़ किया है यहाँ पे। सीरम आपको ज़रूर से ज़रूर यूज़ करना चाहिए, आपकी स्किन को डीप मॉइस्चराइज़ करता है और आपकी स्किन में नरिशमेंट देता है। तो मेकअप स्टार्ट करने से पहले सीरम ज़रूर अप्लाई करना चाहिए आपको। उसके बाद ये यूज़ किया है हमने प्राइमर। तो प्राइमर के जगह आप जो है एलोवेरा भी यूज़ कर सकते हैं, बट अभी जो विंटर सीज़न चल रहा है उसमें आपको एलोवेरा से काम नहीं चलेगा, उसके साथ मॉइस्चराइज़र क्रीम यूज़ करनी पड़ेगी, या फिर अगर आपके पास प्राइमर है तो आप प्राइमर यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इससे हमारा फाउंडेशन बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद हमने आइस मेकअप स्टार्ट किया है, उसके लिए कंसीलर लगा लिया है दोनों आइज़ पे और इसको अपनी फिंगर टिप से ही ब्लेंड किया है। तो स्टार्टिंग की है मैंने beginners मेकअप के लिए, तो फिंगर टिप से आप स्टार्टिंग कर सकते हैं, क्योंकि beginners के पास जो है सारी प्रोडक्ट्स या सारे टूल्स अवेलेबल नहीं होते, तो इसलिए आप फिंगर से अप्लाई कीजिए और अच्छे से कोई क्रीज ना रहे इस तरीके से आपको एकदम स्मूथ कर लेना है अपनी आइज़ को। उसके बाद आप जो है लूज़ पाउडर अपनी आइज़ पे लगा सकते हैं, कॉम्पैक्ट लगा सकते हैं। और यहाँ मैंने beginners के लिए एक टिप्स मैं लेके आई हूँ, जिसके लिए आप ऐसे पेपर टेप जो होती है वो अपनी आइज़ के इधर साइड में लगा के, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ, उस तरीके से अपना आइज़ मेकअप लुक कर सकते हैं, क्योंकि इससे आपको आइज़ का मेकअप करने में और साथ में लाइनर लगाने में दोनों में ही आसानी होती है। तो यहाँ मैंने अपनी ड्रेस के अकॉर्डिंग ग्रीन कलर मैंने पिक किया है स्विस ब्यूटी पैलेट से और मैं अप्लाई कर रही हूँ। मैं दो ही शेड अप्लाई करूँगी ताकि beginners जो हैं इन स्टेप को आसानी से पिक कर सकें। उसके बाद गोल्डन लिया है, उसको भी अच्छे से ब्लेंड कर लिया है, तो हमारा आइज़ लुक कंप्लीट हो गया। अब अपर साइड जो है मैंने हाईलाइटिंग कर ली है अपनी आईब्रो के नीचे। उसके बाद आईब्रो स्टार्ट की है, वही स्विस ब्यूटी में से ब्लैक कलर पिक किया है और आईब्रो को अच्छे से फिल किया है। तो इस स्विस ब्यूटी में जो है आपको आ, अपने चिक के लिए आई शेडो और आईब्रो सब के लिए आपको जो है मिल जाता है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर लाइनर यूज़ की है। लाइनर है हमारी NY Bae की, तो उसको मैंने बहुत ही इजीली आपको लगाना बताया है। मैंने ज़्यादा विंग क्रिएट नहीं किया है, बट अगर आप इस टेप का यूज़ करते हैं तो आप अच्छे से विंग भी क्रिएट कर सकते हैं। तो मैंने बहुत ही इजी स्टेप बताए हैं आपको हर चीज़ के। सारे स्टेप यहाँ पर बहुत ही इजी हैं, जो कि बिगनर जो कभी मेकअप नहीं करते हैं वो भी आसानी से इस वीडियो से मेकअप कर सकते हैं। यहाँ मैंने दिखाया है कि मेरे हस्बैंड जो है ड्रेस मुझे पहननी है, उसकी फ़िटिंग कर रहे हैं और उसके बाद मैंने ये टेप जो है हटा ली है और हटाने के बाद एकदम शार्प लाइनर की लुक आ जाती है और हमारी आई शेडो मेकअप की। उसके बाद यहाँ डन हो गया है आई मेकअप। उसके बाद हमने फेस मेकअप के लिए बेस तैयार किया है, हमने फाउंडेशन ले लिया है पर्पल का। उसके बाद स्विस ब्यूटी की यहाँ पर जो है हाईलाइटिंग ट्यूब ले ली है, दोनों को मिक्स कर दिया अच्छे से। मिक्स करने के बाद आप जो है फिंगर टिप से पूरे फेस पे लगा लेंगे। अच्छे से आपको सब जगह लगा लेना है, नेक पे भी लगाना है। फिर यहाँ पर मैंने मेकअप फिक्सर लिया है और स्प्रे कर लिया अच्छे से ताकि मेरा फाउंडेशन जो है अच्छे से सेट हो जाए। फाउंडेशन को ब्लेंड करने के बाद जो है हमारा मेकअप जो है लॉन्ग लास्टिंग रहेगा, इसलिए मेकअप फिक्सर का मैंने यूज़ पहले ही कर लिया है। उसके बाद अच्छे से ब्लेंड करना है, हर जगह से आपको डैप डैप करके ब्लेंड करना है, घिसना नहीं है बिल्कुल भी, नहीं तो पैचेस पड़ जाते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पर MyGlamm का ब्लश पैलेट लिया है, बहुत ही नेचुरल सा ब्लश लगता है ये, और मैंने इसको ब्रश की हेल्प से लगा लिया, फिंगर की हेल्प से भी अपना ब्लश जो है लगा सकते हैं। फिर यहाँ स्विस ब्यूटी में से हाइलाइटर लिया है और अपने चिक बोन के ऊपर और अपने फोरहेड पे, अपनी नोज़ पे और आई लिप्स के ऊपर, अपर लिप्स पे मैंने हर जगह हाईलाइटिंग कर ली है। उसके बाद मैंने यहाँ पर लूज़ पाउडर अपने पूरे फेस पे लगा लिया है ब्रश की हेल्प से। तो अच्छे से सेट करना है मेकअप को लूज़ पाउडर लगा के। फिर यहाँ लिप्स पे लिप्स ग्लोज लगाई है जो कि मैंने घर में ही बनाई थी, अगर आपको देखना है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगी। उसके बाद MyGlamm की काजल ली है, ये काजल और लाइनर दोनों का काम करती है। मैंने यहाँ अंडर आई में काजल लगा ली है और अपर लैशेज़ के नीचे भी काजल यूज़ कर ली है अच्छे से, ताकि हमारी आईज़ जो है वो ज़्यादा अच्छी लगे। उसके बाद यहाँ मस्कारा लिया है छोटू सा, मुझे ये जो है कंफर्ट रहता है इसको यूज़ करने में, इसलिए मैं ये मस्कारा यूज़ करती हूँ। उसके बाद अच्छे से मस्कारा लगा लेना है अपर लैशेज़ पे और लोअर लैशेज़ पे, दोनों साइड अच्छे से मस्कारा आपको यूज़ करना है। फिर यहाँ पर्पल की जो है लिपस्टिक ली है मैंने और मैंने दोनों लिप्स पे अच्छे से इस लिपस्टिक को लगा लिया है। बहुत ही अच्छा कलर है और पर्पल की लिपस्टिक जो है लॉन्ग लास्टिंग है, बहुत अच्छी लगती है मुझे। आप भी इसको परचेज़ कर सकते हैं। तो ये मिनिमम प्रोडक्ट से मैंने जो है मेकअप किया है। ये प्रोडक्ट आप अपने पास भी रख सकते हैं। मेरे पास हर वीडियो में यही प्रोडक्ट मैं यूज़ करती हूँ। यहाँ हमारा मेकअप डन हो गया है और यहाँ मैंने दुपट्टा पिनअप किया है। दूसरी तरफ मैंने अपने हस्बैंड से पिन लगवाया है यहाँ पर। तो इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ।